Hello friends, good morning all of you, welcome to online study zone. आज है 5 सितंबर 2018 और हम लोग 5 सितंबर की जितनी भी महत्वपूर्ण current affairs बनेंगी इस वीडियो में discuss करेंगे। इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके आने वाले जितनी भी एग्जाम होंगी सभी के लिए current affairs आपके काम आएंगे। तो इस वीडियो को आप कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। और दोस्तों कहना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब रेड कलर के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों अगर आपने हमें अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो जल्द से जल्द फॉलो कर लीजिए, क्योंकि आपकी जितनी भी कोई प्रॉब्लम हो आप हमें यहाँ डायरेक्ट पूछ सकते हैं, हम आपकी रिप्लाई करेंगे। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं निरंजन और आप सभी का अपने इस YouTube channel online study zone में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सबसे पहले हम लोग कल के क्यूज का सही उत्तर जानेंगे कि कल के क्यूज का जो मैंने प्रश्न पूछा था उसका राइट आंसर क्या है। तो कल के क्यूज का जो सही उत्तर होगा वो राजस्थान है। ठीक है, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि कल का जो प्रश्न क्या था। तो प्रश्न इस प्रकार था कि देश का प्रथम राज्य जहां तंबाकू बिक्री हेतु बिक्री लाइसेंस व्यवस्था प्रारंभ की गई है, यानी कि अगर आप तंबाकू बेचना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बिक्री लाइसेंस या व्यवस्था यानी कि बिक्री लाइसेंस बनवाना होगा। तो वो सबसे पहले जो है कि राजस्थान में लागू किया गया है। ओके, तो अब बात करते हैं आज के जितने भी current affairs हैं उनके क्वेश्चन को देखते हैं। पहला प्रश्न आपका ये है कि किस देश ने यूएस और नाटो के देशों के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास रैपिड ट्राइडेंट शुरू किया है। रैपिड ट्राइडेंट शुरू किया है यूएस और नाटो के देशों के साथ। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि यूक्रेन देश जो है इसने यूएस और नाटो के देशों के साथ, तो नाटो का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, North Atlantic Treaty Organisation, North Atlantic Treaty Organisation, इसे शॉर्ट में हम लोग ये भी कहा जाता है कि नॉर्थ अटलांटिक अलायंस। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? यानी कि नाटो की जो स्थापना हुई थी वो आपका उन्नीस सौ उनचास, ठीक है, यानी कि 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को नाटो की स्थापना की गई थी। ओके, अब बात करते हैं यहाँ यूक्रेन। तो यूक्रेन की जो राजधानी है वो क्या है? कीव। यूक्रेन की जो राजधानी है वो आपका होता है कीव। और यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? पेट्रो पोरोशेंको। ठीक है, पेट्रो पोरोशेंको जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं। और इसको जो है यूक्रेन को स्वतंत्रता मिली थी किस देश से? यानी कि सोवियत संघ से इसको स्वतंत्रता मिली थी। तो कब मिली थी? तो 24 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को सोवियत संघ से यानी कि रूस से यूक्रेन को स्वतंत्रता मिली थी। तो इस प्रश्न से हमको इतनी जानकारी हो जाती है। तो अब बात करते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है, सॉरी नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है कि भारत और किस देश के बीच 3 सितंबर 2018 को वित्तीय खुफिया सूचना साझा करने और पर्यावरण के क्षेत्र में दो समझौता ज्ञापन किए गए हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए साइप्रस। भारत और साइप्रस देश के बीच जो कि 3 सितंबर को एक वित्तीय खुफिया सूचना साझा करने और पर्यावरण के क्षेत्र में समझौता किया गया। अब यहाँ पर बात जानना होगा कि किसने किया, तो भारत के जो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जो है 3 दिवसीय यात्रा पर गए हुए हैं और उनमें ही राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने साइप्रस के जो राष्ट्रपति हैं निकोस अनास्तासियादेस, क्या नाम है इनका, निकोस अनास्तासियादेस, इनसे मिलकर और इस पर्यावरण और सॉरी इस समझौते पर हस्ताक्षर किया गया। अब यहाँ हम लोग को जानना होगा कि साइप्रस की राजधानी क्या है, तो साइप्रस की राजधानी क्या होता है, निकोसिया। ओके, निकोसिया यहाँ की राजधानी है। और मुद्रा की बात करें तो इसकी मुद्रा जो है यूरो होता है। ओके, तो क्लियर है। अगला प्रश्न देखते हैं। थर्ड प्रश्न आपका ये बनता है कि रक्सौल काठमांडू रेलवे लाइन के लिए भारत और नेपाल देश ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। रक्सौल किस राज्य में पड़ता है? मतलब कि भारत और नेपाल के बीच रेलवे लाइन के लिए एक समझौता पर ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया, जो कि रक्सौल और काठमांडू, यानी कि जो कि भारत के रक्सौल जगह और काठमांडू जो नेपाल की राजधानी हुई, इन दोनों के बीच रेलवे लाइन से जोड़ने के लिए समझौता हुआ है। तो रक्सौल जो है कि आपका किस राज्य में पड़ता है? ऑप्शन आपके सामने है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि जो कि बिहार में। रक्सौल जो है कि एक बिहार का एक शहर है और ये कहाँ पड़ता है, तो रक्सौल जो है कि बिहार प्रांत के पूर्वी चंपारण जिले में स्थित है। ठीक है, पूर्वी चंपारण जिले में स्थित है। यह भारत जो है कि नेपाल सीमा पर स्थित है। जो रक्सौल है आपका भारत नेपाल सीमा पर स्थित है और यह अपने चीनी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि जो रक्सौल है वो अपना चीनी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। अब बात करते हैं नेपाल की, तो बात आ रही है नेपाल की, तो नेपाल के बारे में जानना होगा। नेपाल की जो राजधानी है वो काठमांडू है और यहाँ से काठमांडू और रक्सौल तक के रेलवे लाइन के लिए समझौता हुआ है। ओके, अब बात करते हैं कि राष्ट्रपति जो है यहाँ के कौन है, यानी कि नेपाल के राष्ट्रपति कौन है। विद्या देवी भंडारी जो है यहाँ के राज राष्ट्रपति हैं। और यहाँ के जो पीएम है कौन है, तो यहाँ के जो पीएम है केपी ओली, शॉर्ट में केपी ओली, इनका पूरा नाम होता है खड़ग प्रसाद ओली। ओके, तो आई होप कि आपको थर्ड क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं चौथे प्रश्न की।
चौथा प्रश्न आपका इस प्रकार है कि भारत की गंगा विश्व की सबसे अधिक संकटापन्न नदियों में से एक है, यह बात किसने हाल ही में जारी अपने रिपोर्ट में कही है? यानी कि भारत की गंगा नदी जो है विश्व में सबसे अधिक संकटापन्न नदियों में से एक है और ये हाल ही में एक रिपोर्ट जारी हुई है और इसी में ये बात कही गई है। तो ये किसने ये रिपोर्ट जारी की और किसने कहा, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने ये बात कही है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मतलब क्या होता है? World wide fund for nature, world wide fund for nature होता है इसका फुल फॉर्म। ओके, इसने अपनी रिपोर्ट जारी की और इस रिपोर्ट में ही कहा कि गंगा जो नदी है वो विश्व में सबसे अधिक संकटापन्न नदियों में से एक हो गई है। अब यहाँ बात करते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो कि इसकी स्थापना कब की गई थी। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस अप्रैल, उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी को की गई थी। ओके, क्लियर है। यहाँ इसका फुल फॉर्म मैं एक बार फिर से बताता हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो फुल फॉर्म होता है क्या होता है? World wide for nature, sorry world wide fund for nature होता है। World wide fund for nature इसका फुल फॉर्म होता है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका ये है कि अठारहवें एशियाई खेलों में पदक के लिहाज से प्रथम स्थान पर रहने वाला देश कौन है? आपको पता है कि फ़िलहाल में एशियाई गेम समाप्त हुआ है, तो पदक तालिका के लिहाज से जो कि प्रथम स्थान पर कौन सा देश रहा, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा चीन। ठीक है, चीन प्रथम स्थान पर रहा है। तो चीन कुल दो सौ नवासी पदक, टोटल दो सौ नवासी, दो सौ नवासी पदक के साथ ये फर्स्ट स्थान पर रहा। ओके, जिसमें इसके 132 गोल्ड रहे हैं और 92 जो कि सिल्वर मेडल रहे हैं और पैंसठ जो है कि कांस्य पदक भी शामिल है। टोटल दो सौ नवासी पदकों के साथ ये प्रथम स्थान पर रहा। तो दूसरे स्थान पर कौन रहा? तो दूसरे स्थान पर जो कि आपका जापान हुआ, जो कि पाँच दो सौ पाँच पदकों के साथ दूसरे स्थान पर रहा। और दक्षिण कोरिया आपका थर्ड नंबर पे रहा और थर्ड नंबर पे इसने कितने पदक के साथ ये रहा? तो 177 पदक के साथ कुल ये तीसरे स्थान पर रहा। और जो भारत की बात करें, ऑप्शन डी में भारत दिया गया, तो भारत की बात करें तो भारत इस सूची में जो कि आठवें स्थान पर रहा, जो कि कुल उनसठ पदकों के साथ, सॉरी उनहत्तर पदकों के साथ इसका स्थान आठवें नंबर पे रहा। तो इस प्रश्न से आपको इतनी क्लियर हो जाती है और एक प्रकार की बहुत ही वीवीआई प्रश्न बनती है, तो आप इसको अच्छे से नोटिस करके रखिएगा। ओके, अब बात करते हैं छठे प्रश्न की।
छठा प्रश्न आपका इस प्रकार है कि हाल ही में संपन्न हुए अठारहवें एशियाई खेल का शुभंकर क्या है? ठीक है, शुभंकर का मतलब क्या होता है कि स्टार्टिंग में जो हम लोग उसका कोई एक लोगो रखते हैं उसी को हम लोग शुभंकर कहते हैं। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा अतुंग और काका जो है आपका इसका राइट आंसर होगा, अतुंग और काका एशियाई खेल का शुभंकर था। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, इसको समझ लेते हैं कि अतुंग और काका है क्या। अठारहवें एशियाई खेलों में तीन शुभंकर दिए गए हैं, जिसका नाम था भिन्न भिन्न, पहला भिन्न भिन्न, दूसरा है अतुंग और काका, ये रहा, और ये हो गए तीन भिन्न भिन्न, अतुंग और काका। इसमें ऑप्शन में भिन्न भिन्न नहीं दिया है, लेकिन इसका होता मतलब कि दी गई है मान्यता, इसको तीन शुभंकर को माना गया है। यहाँ भिन्न भिन्न का जो मतलब होता है वो स्वर्ग की चिड़िया का ना इसका मान्यता रखा गया। और अतुंग एक हिरण है, यानी कि ये अतुंग जो है एक प्रकार का हिरण है, और यहाँ काका का जो मतलब निकलता है वो एक गेंडा है। और ये तीनों शुभंकर जो है आपका इंडोनेशिया के पूर्वी, पश्चिमी और मध्य क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी कि जो तीनों ये शुभंकर जो बनाए गए हैं वो कि इंडोनेशिया के पूर्वी, पश्चिमी और मध्य क्षेत्र का प्रतिनिधि करते हैं, इसकी वजह से तीन लोगो रखा गया है। ओके, तो क्लियर है। अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है कि अठारहवें एशियाई खेलों के समापन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक कौन था? ठीक है, अठारहवें एशियाई खेलों के जो समापन हुआ उस समय भारतीय दल का ध्वजवाहक कौन था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि रानी रामपाल जो है इन्होंने समापन समारोह का भारतीय ध्वज का ध्वजवाहक किया। अगर यहाँ से मैं पूछूं कि एशियाई खेलों के जो प्रारंभ के समय समारोह का भारतीय ध्वजवाहक कौन था, तो इसका राइट आंसर होगा नीरज चोपड़ा। या जब स्टार्टिंग में ध्वजवाहक पूछा जाए तो नीरज चोपड़ा होगा। नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है? तो ये भाला फेंक खेल से संबंधित है। और रानी रामपाल जो है कि किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी प्लेयर है, इनको हॉकी में रानी कहा, हॉकी की रानी कहा जाता है। ओके, आप याद रखें। अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है कि किस देश में दो पत्रकारों को जेल की सज़ा दिए जाने के कारण अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आक्रोश व्याप्त हो गया है। सॉरी, यहाँ पर पर होगा, गलती से मिस्टेक हो गया टाइपिंग में। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आक्रोश का व्याप्त हो गया, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि म्यांमार जो देश है इसमें दो पत्रकार को जेल की सज़ा दी गई है, जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आक्रोश का माहौल समाया है। सबसे पहले जान लेते हैं कि महाराष्ट्र कोर्ट ने 3 सितंबर को संवाद समिति रॉयटर, ये कि जो कि मैं म्यांमार की एक पत्रकार है, समिति है, संवाद समिति राइटर, उसके दो पत्रकार जो थे वालोने, इनका नाम था वालोने और कयाओ सो ओ, कयाओ सो ओ, इनका नाम था, दो पत्रकार था, ठीक है। पहला का था वा लोने और दूसरा कयाओ सो ओ को सात सात साल की, दोनों को सात सात साल की सज़ा सुनाई गई है। और इन पर किस कारण की जो मतलब कि अपराध लगे कि जिसके कारण जेल गए, तो इन पर म्यांमार के सरकारी गोपनीयता कानून का उल्लंघन करके करने का आरोप लगाया गया है, ठीक है। किस लिए? तो सरकारी गोपनीयता कानून का उल्लंघन करने, करने का आरोप लगाया गया। क्लियर है? अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका ये बनता है कि 3 अक्टूबर 2018 को भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कौन पदभार ग्रहण करेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि रंजन गोगोई जो है भारत के अगले मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। और इसकी जो मतलब कि किसने सिफारिश की, तो अभी के जो फिलहाल में प्रधान न्यायाधीश हैं दीपक मिश्रा जी, इन्होंने कहा कि अगले प्रधान न्यायाधीश पद के लिए न्यायमूर्ति रंजन गोगोई को का नाम दिया, ठीक है। जो कि अभी फ़िलहाल की बात करी थी रंजन गोगोई कौन है, तो रंजन गोगोई वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के दूसरे वरिष्ठ न्यायाधीश है, यानी कि ये सुप्रीम कोर्ट में भी दूसरे वरिष्ठ न्यायाधीश के तौर पे हैं, मौजूद हैं। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की बात करें तो किस देश ने 3 सितंबर 2018 को दुनिया के सबसे खतरनाक लिस्टेरिया प्रकोप के अंत का आधिकारिक घोषणा की है? यहाँ जानना होगा कि लिस्टेरिया प्रकोप क्या है और ये एक प्रकार का बहुत ही वीवीआई प्रश्न बनता है आपका, ठीक है। ये 3 सितंबर को दुनिया का सबसे खतरनाक लिस्टेरिया प्रकोप को अंत की आधिकारिक घोषणा की है। तो इसका राइट आंसर पहले जान लेते हैं। इसका राइट आंसर जो होगा आपका सी, दक्षिण अफ्रीका ने इसकी घोषणा की है। ओके, दुनिया का सबसे बड़े लिस्टरी, लिस्ट, लिस्टीरिया प्रकोप के अंत की आधिकारिक घोषणा की है दक्षिण अफ्रीका ने। लिस्टेरिया जो है कि आमतौर पर बैक्टीरिया के द्वारा दूषित खाने के कारण होने वाली एक गंभीर बीमारी है। क्या है लिस्टेरिया? जो है एक दूषित खाने से होने वाली बैक्टीरिया के द्वारा होने वाली एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है और एक संक-, यह संक्रमण जो है मुख्य रूप से बच्चों को प्रभावित करती है। तो एक प्रकार से ये बहुत ही वीवीआई प्रश्न बनता है, तो आप इसको एकदम से रट जाइएगा। ओके, तो ये थी हमारी आज की कुछ बेहद ही महत्वपूर्ण current affairs. तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये 10 प्रश्न बहुत ही अच्छे लगे होंगे और आपने कुछ नया भी सीखा होगा। अब बात करते हैं आज की क्यूज का प्रश्न क्या है। आज के क्यूज का प्रश्न मैं आपके लिए इस प्रकार लेकर आया हूँ कि हाल ही में किस राज्य में ऑनलाइन आवर सेवा का पोर्टल लॉन्च किया गया। तो इसका राइट आंसर जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार है कि छत्तीसगढ़, बिहार, पंजाब और आपका असम। इसका राइट आंसर आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने अधिक दोस्तों के साथ अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी हमारे द्वारा डाली गई डेली न्यू वीडियो से कुछ नया सीखने को मौका मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, keep watching, keep learning. जय हिंद, जय भारत।